इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। ADEL Calc Phos कमजोर पड़ने से छाती में जमाव सहित कई श्वसन रोगों का प्रबंधन करने में मदद मिल सकती है। ये हड्डी से संबंधित चिंताओं, दांत निकलने और ग्रंथि की सूजन को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। ये गंभीर स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं के कारण टूटी हुई हड्डियों को तेजी से जोड़ने और अनीमिया में मदद कर सकता है। ये कमजोरी और पुराने फेफड़ों के संक्रमण को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये दंत चिकित्सा और हड्डी संबंधी चिंताओं के प्रबंधन में मदद कर सकता है। दो, ये टूटी हुई हड्डियों को तेजी से जोड़ने में मदद कर सकता है। तीन, ये ग्रंथि की सूजन और फेफड़ों के गंभीर संक्रमण को कम कर सकता है। चार, ये गंभीर स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं और कमजोरी के कारण अनीमिया के प्रबंधन में मदद कर सकता है। पाँच, ये छोटे बच्चों में सिरदर्द और सुनने की समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है। छः, ये गले की भीड़ और टॉन्सिल की सूजन और दर्द से छुटकारा दिला सकता है। सात, ये युवा लड़कियों में मासिक धर्म को नियंत्रित कर सकता है और दर्द को कम कर सकता है। आठ, ये दम घुटने वाली खांसी और सीने में दर्द से छुटकारा पाने में मदद कर सकता है। नौ, ये पीठ में अकड़न और दर्द को दूर कर सकता है। दस, यह नितंबों और जांघों के पिछले हिस्से की सुन्नता को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।